Hi friends, Good evening. आज हम लोग इस विदियो में बात करने वाल हैं Conservation के बारfront हमलोग बात करेंगे इस विदियो में कि migration कैसे किसी population के 버ना है migration-related theory मेनजि Geor इस सिरीमें इस विदियो मेनजि विदिसक्रसं करेंगे वह का Migration से related theory is मैंजि तीन theories हैं जिनंके बारे मार्रों आपको बहुत आए से जानना होगा पहला जो धियरी यह वह related है पहला जो धो धी रियरी उसका नाम है यह कि रवरेंस नाह भाल मीग्रेशन जो शेकंडel थुरी के बार में अबको मैं बता हूँगा उसका नाम है इंवर्स डिसेंट्स लॉग जो की जे के जिफ्ट वार दिया गया था जो लास्ट थीरी है माइगरेशन से डिलेटल वो दियते एस स्टॉफर रहे जिनका नाम है थीरी ऑफ इंटेविनिक अपर सुटिटिस तो आज हम इनी तीन थीरी के बारे में को रिसीटियो में चाचा करेंगे और आपको बताऊंगा कि इन तीनों थीरी का क्या मतलब है है जह से मैं ग्रिवर घृटल देख लिए वूब का मांट डिवर जांते हैं कि माइगरेशन जो होता है में वह पोपुलेशन जोहीं करण पर बहुत बढ似 इनकाम्स को बारता है कैसे उता है इसी जो 시청 में दो तरीके सा आए तो संद्देन आपकर सातें या पिल रटेरह स वह जो होता है कि आपके हाँ नेचरली तो पोकुलेशन ग्रों कर रहा है या फिर आपके हाँ नेचरली डिकलायं कर सकता है लेकिन आगर source A से destination B पर कोई इंसाल माइगरेट कर रहा है, माल जए कि कोई country A है और वहाँ से कोई इंसाल माइगरेट कर भी country B में जा रहा है, तो country B में वो positive impact दिखाएगा population के change के perspective से. क्योंकि population B के लिए वो तो क्या होगा, पोश्टी भी तो change होगा रहा, क्योंकि उसके पास में population extra head हो गया, कोई दूसरे ज़्यादा से आई वो population वो अपने यहाँ contain कर रहा है, इसलिए population B के पास में होगा, country B के पास में होगा, वहाँ पे population में increasement देखने होगा है, जो की naturally नह अपने model में बताया, जिसका नाम तर law of migration, रेवेंसिन अपने law में मोटे-मोटे 8 points बताये जिनका यह मतलब होता है कि कीस परकार से कोई इंसन migration दिखाता है, migration क्यों होता है, क्या pattern होता है, migration का pattern क्या होता है, जो migration के चलते current flow होता है, current जो data होता है, उसके counter currents बनते हैं, उनके सब्सक्राण करेंगे, तो सबसे पहले हम आपको रेवेंसिन के model के बताते हैं, रेवेंसिन का जो माइगरेशन से दियावा मोडल था, उसके बताते हैं, देखिए, रेवेंसिन ने अपने law of migration को 1880s में क्या था, उन्होंने बोला था, उन्होंने पहले point में क्या बताया, द आपको प्ताया, ऄदीज यह हुआ है की अधिकां आप सो माईगरेंस से मित पतनन दिखाय डिख कर स मतर्दिन का इसाया था जाता है रेवेंसिन क्योंने इसा कभी प्रकुर्चाशा Bethटु और ने बोलने बदेगे मपाला होगा सबसे पहले लोर डिसंस पर स्थ ही संसन बहुँड करेंगे वह को जो मपाल अएक। में मपाला ऊन्हेर पतारे लिए पर संस पर नहीं तुम में नहीं गाल आई। माइग्रेशन जो होगा, वो स्टेजेज मोगा, स्रीज उफे स्टेजेज विल बीडेवलग दूरिंग दूर्स उफ माइग्रेशन, यह उनका सेकेंड मोडल था, मतलब कोई इंसान पहले यहां से कोई दुसरे जगा जाएगा, इनका मेट करना छाहता हूँ, तो सब्से पहले, मैं यहां से माइग्रेशन कड़के लुछ नहीं चाहूँगा, यह यह उसे आके जाओगा, यह जो होते हैं वो स्टेप राइस्टेफ होते हैं, और वह जो माईगरीरेसिन होगा Mensch सिंगी जो तो की जो माईगरीरो असे इसारा से बास जो डिंग सूपर जीए और उसी जो संग को गिसार ओनिद इस मीघरीरेसिन होगा अर्वह जो मीघरीरों सेस्वर जीडीरिया मतलब यह उन्होंने वद गाय था कि जो माइग्रेशनल पैटर्न डेवलप होगे और जो माइग्रेशन फिछल्ट इफटर्जर डेवलप होगा वो एक तरीक्या से सिम्लर्ट फीचर से दिखाएगे यह नहीं कि कोई migration pattern दूसरे तरीके से हो रहा है, और दूसरे तरीके से हो रहा है, जो भी अलग अलग सेचेज में migration होंगे, और जो भी step by step migration होंगे, वो similar pattern दिखाएंगे, कि इसी पॉइशन के model की कुई आधा, क्योंकि उन्होंने थार पॉंट में mention किया, जो उन्होंने फोर्थ पॉंट मताया, जितने भी migration होंगे, जितने भी migration के stream develop होंगे, जितने भी migration के current develop होगा, कोई इंसन अगर कलकटा से देली जा रहा है तो क्या होगा और इसी इसी पॉंट में ने बताया कि जो करने डेवलप होगा उससी के प्रस्पेक्टिव सब काउंटर करें कि इस अगर कोई मतलब इंसान कलकटा से रहा हैं करने के लिए दिली सभी कलकता कुछ लोग रहे हैं अब ऐसा होता है नहीं होता है वह अलग प्रस्पेक्टिफ डेवलाप हो जाते हैं हम उनको ने इस विडियों में डिसकर सब्सक्राइब जब माइग्रेशन से रिलेटेड थीडियों को आम लोग दीप से अनाल्यसिस करें समझ ये कि जो भी में क्र्थ में गरिव्लॉप होगे उसके काउंटर करेंग इस निए और के में अ रिंटर को एक निर्श बिलॉक्ति गोरल अब ये बता रानता की चैनल की बादर एक से प्वयं agree ॉोशन की ये सल तो होता है ना में जिलिए तो शोधे की को मैंख नीटर तो माल जिसे कि, without technology वाल सेक्टर में आप कोई technology नहीं है, कोई place A है और आप कोई technology नहीं है, लेकिन कोई place B है, A से place B के पास मुझे migrate करके जाना है, तो अगर मेरे पास कोई technology नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मैं कम migration दिखाऊँगा, मतलब मेरे अंदर migrate करने की tendency कम रहेगी, लेकि जैसे ही मैंने फिर्स टिक्नोलोजिकल एस्वांस हो जाएगी, जैसे ही मैं technologically advanced हो नहीं होगा, मेरे अंदर migrate की tendency बढ़ जाएगी, मतलब मैं migrate की दिखाने के लिए ज्यादा excited हो, मैं ज्यादा migrate की दिखाऊँगा, यह रहे शी नहीं नहीं था, अब देखिए, जिसे ह लेकिन अब technology ने क्या किया, उन ख्वाबों को हाकिकत में बदल लेकिन आज से पहले जब technology नहीं था, उस समें migration दिखाने में टाइम होते थे, लोग हमेशा क्या करते हैं, जब ही technological advancement होती है, तब जो मैग्रेशन की पैटने की पैटने की पैटने की पैटने की पैटने की पै जब होती है, लोग ज्यादा से ज्यादा में दिखाने की इसाइड होती है, ये, ये Revencine के दिया हुआ सिधान था, जो Revencine ने next point बताया था, उनका मना था, Revencine का मना था, कि जो male होती है न, वो हमेशा long distance migration दिखाने है, हमेशा long distance migration दिखाने है, लेकि, यहां पक समझने कि मेल जो होते हैं वो लॉग डिस्टेंस में दिखाते हैं लेकिन जो फीमेल होती है वो हमेज़ा सौर्ड डिस्टेंस में जो पर आप समझ लिए कि माइगीरेशन आपके लिए पनकिया आपको पढ़ना ही पढ़ना पुरेगा मेल होते हैं डिस्टेंस में अपने मेगरे ﷺ मौडल यानी कि जो उन्होंने एंपरफ मुष्पय होते हैं तो ये था। मेरे में पंज पाँस आती हैं जो है J.K. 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 J. और जो भी पैली और घीजेगे कुछ ने खामिया पूती होते हैं और इस्य कुछ औंगी आने वाज़ेवार पर होते हैं थोड़ा सुधार करते हैं निम्लार गोस और एक नीव तीयो क्ट और एक ऐसा जी बहुत बड़े जिए सी जीवत ऊजह का ग्लाीय ममेट कि जो रहेंसी टे ये माईगे समगा भ Rabbit ऑुसने उन्होन सुधार किया अर उन्होने बताये healthy basis ऑ सवर्म कवर्विया कर दोर्या उन्होने एक नया उता है उन्होने एक संटेंस दिया जौ पूरी क्या पूरी क्रख्ष का जेल जिरकी माइग्रेशनल प्रेश कोगे, पुरा प्रक्स था, उन्होंने क्या बताया, ध्यान से सुनिया प्रक्स, उन्होंने बोला कि the volume of migration is inversely proportional to the distance traveled by the migrants. मतलब यह हुआ कि जितना ज्यादा distance होगा उतने ही कम लोग माइग्रेशनल दिखाएंगे पैटा, और जितनी कम distance होगा उतने ही ज्यादा लोग माइग्रेट होगे, मतलब यहाँ समझने के लिए मैं आपको जांपन दे सकता हूँ, कि अगर मुझे या फिर इलहाबाद के लो लेकिन यहाँ जो माइग्रेशन होगी वो दिली माइग्रेट करने के मुकाबले सबसे जादा होगे, क्योंकि यहीं JKGF ने बोल लिया था, JKGF ने बोला कि जैसे जैसे distance बढ़ेगा, वैसे वैसे माइग्रेशनल पैटर्न में कम ही देखने को दोगे, कम distance पे जादा माइग जादा होता है, मतलब अगर आप cultural differences दिखाएंगे, तो आप में माइग्रेशनल पैटर्न की tendency कम हो जाएगे, अगर आप माइग्रेशन देखाने के लिए सोच, अगर आप इलहाबाद में माइग्रेशनल पैटर्न दिखाने, माइग्रेशन देखाने के बारे सोच है, तो आप इलहाबाद से अलग हो जाती है, तो यह एक रेशनल का मोडल में पैटर्न देखाने के लिए सोच है, तो मैंने आपको बता दिया जैके जीफ के बारे में भी कि जैके जीफ ने बूला था कि जैसे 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 वार्लोम एंग्रेशन होती है, मतलब जैसे जैसे पाई करके एक नया प्रिस्पर देने वाले इंसां थे और वो थे एस स्टॉफर, एस स्टॉफर ने भी एक थियोरी दी और इन जो दोनों में कमिया थी या फिन नहीं थी तो उन्होंने उप नई पॉइंट एड़ करके अपनी थियोरी को प्रपोस किया, उन्होंने अपने थियोरी में कुछ नया एड़ किया था, इस स्टॉफर, जो बूद बड़े चॉपर फरतूनों ने 1940s में थी थी, उनके थियोरी के नाम था, the theory of intervening opportunities, देखिए आप नहीं decide करता है intervening opportunities, पूरी की पूरी थियोरी किनके ग्रक्ष थी, दो वर्ड, intervening opportunities, इसका मतलब क्या होता ह है, बे, आदर कोई point A है, और एक point B है, और B में point C है, मैं point A पर राता हूँ, ठीक है, मैंनाइट लाइफ जिना चाहता हूँ, मैं party करना चाहता हूँ, मुझे night life पसंद है, मुझे day life पसंद रहेंगे, मैं enjoyment करना चाहता हूँ, मुझे openness पसंद है, यह सब है, जो point A है, वही जो point B बताया था, वह बंगलोर है, और जो point C बताया था, वह बगारस है, तो जो S स्टॉफर ने बता गया था, वह यह बता गया था, कि अगर कहीं पे, मतलब मैं point A हूँ, और बैंगलोर मेरे से 4 km दूर है, अगर मुझे बैंगलोर जाना है, तो बैंगलोर के पास में इतन पावर होनी चाहिए, कि मुझे किसने की चलता रखता हूँ, मतलब यह बोले के मतलब यहां पे है, कि अगर बैंगलोर के पास में ज़्यादा प्रचुनिटीज नहीं होगा, तो मैं बैंगलोर में मैं इतना नहीं कुछाँगा, मैं बरारस जाना हूँ, यही होता है, इंट नहीं होता है, शेटरोफर के बोली दे, उनने बोला था, कि directly proportion to the number of opportunities, मतलब, the number of person going to a given distance is directly proportional to the number of opportunities and that distance, मतलब, अकर जहां पे कम opportunity होगी वहां पे जादा लोग में इसां निखाएंगे, मतलब यह हुआ कि अगर मुझे जादा धिस्सक्त कवर करना होगा, तो मतलब यह हुआ कि वहां पर ज़्यादा पॉपश्टूडी चोट कर रहा हूं कित पर कर से आठीपुश्य चेंज चेंजेज होते हैं पॉपलिशन में जीजए हुआ पाँगा वो बताऊंगा कि Population Change होता क्या है और जो Population Change के दो other aspect है यानि कि fertility रहें इंक्रिजमेंट और इक्रिजमेंट या फिर mortality रहें इंक्रिजमेंट और इक्रिजमेंट वो में कवर कर दो Thank you so much